सो, अभी तक के ABAQUS के वीडियो में हमने ये सीखा कि हम जो बेसिक टूल्स वगैरह होते हैं ABAQUS के वो हम कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आगे जो हमारा सीरीज़ होने वाला है, आगे जो मतलब हमने वीडियोस बनाने वाले हैं उसमें हम क्या करेंगे कि ये हमने एक रेफरेंस के लिए एक पेपर लिया है, इस पेपर में जो वर्क हुआ है उसको हम रेप्लिकेट करेंगे और ये जो रेप्लिकेशन का प्रोसेस होता है इसे हम कहते हैं वैलिडेशन। अब वैलिडेशन क्यों ज़रूरत होता है कि जैसे हम किसी सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हैं, ठीक है, ओके सॉफ्टवेयर है वो रिजल्ट्स दे रहा है वो हम अग्री करते हैं, लेकिन वो हमारा रिजल्ट जो आ रहा है वो करेक्ट आ रहा है कि नहीं वो हम कैसे जानेंगे। हम तो जान सकते हैं चलिए एक बार के लिए कि हाँ हमारा रिजल्ट इस अप्रॉक्स में आना चाहिए, लेकिन जो थर्ड पर्सन हमारा रिसर्च पेपर पढ़ेगा वो कैसे बिलीव करेगा कि हमारा जो वर्क है वो जेन्युइन है और हमारे रिजल्ट सही आ रहे हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होता है कि वैलिडेशन प्रोसेस करना होता है। मतलब वैलिडेशन का मतलब क्या हुआ कि हम किसी रेफरेंस पेपर को उठाएं, जैसे फॉर एग्जांपल ये जो आप सामने पेपर देख रहे हैं ये M. Adil Dar सर का है। इन्होंने क्या किया है कि बिल्डअप इस तरह के ये ये जो आपको ग्रीन कलर का दिख रहा है ये बिल्डअप कॉलम क्रिएट किया है, इसके ऊपर जो है ना एक्सियल लोडिंग दिया है और फिर उसके रिजल्ट्स देखे हैं, ठीक है। तो हम अब जैसे कि ये वर्क तो हो चुका है, इनके रिजल्ट जेन्युइन, ठीक है। अब इसी वर्क को अगर हम अपने सॉफ्टवेयर पे भी अपने से करें, ठीक है, हमारा प्रोसेस कुछ भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि हमने स्टेप में देखा था कि हम जो है ना नॉर्मल जनरल एक्सप्लिसिट यूज़ कर सकते हैं या जनरल स्टैटिक यूज़ कर सकते हैं। तो इन्होंने अगर in case general static use कर रखा है, ठीक है, और हम अगर सेम वर्क को अगर हमारा फ्यूचर प्लानिंग है कि हम जो बिल्डअप कॉलम बनाएंगे, बिल्डअप कॉलम क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि ये जो वर्क है बिल्डअप कॉलम पे है, तो हम वैलिडेशन भी बिल्डअप कॉलम का ही कर रहे हैं, ठीक है। फॉर मतलब क्या कहने का मेरा काम है कि अगर इन केस मैं स्टडी कर रहा हूँ और उसमें दिखा रहा हूँ कि मैं बिल्डअप कॉलम का स्टडी कर रहा हूँ, तो मैं वैलिडेशन भी क्या दूंगा, बिल्डअप कॉलम का दूंगा। क्यों? क्योंकि वो एक तरह से कंफर्मेशन हो जाएगा कि मेरा जो बिल्डअप कॉलम वाला वर्क होगा वो रिजल्ट जो आएगा वो सेम आएगा, ठीक है। सेम इन द सेंस क्या कि मेरा जो रिजल्ट आएगा वो जेन्युइन आएगा, और वैलिडेशन के लिए जो इनका पेपर यूज़ कर रहा हूँ, इनके जो रिजल्ट्स हैं और मेरे जो रिजल्ट्स हैं वो मैच कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि मेरा वर्क वैलिडेट हो गया। वैलिडेट मतलब कि जेन्युइन है, ये प्रूफ हो गया, ठीक है। एक तरह से हम सामने वाले को प्रूफ दे रहे हैं कि मेरा जो वर्क है वो रियल है, ठीक है। तो तो ये होता है वैलिडेशन। अब ये इसलिए इसीलिए मेनली ज़रूरी होता है कि एक तरह से हमें भी कंफर्मेशन मिलता है और सामने वाले जो रीडर्स हैं, जो हमारे पेपर के रीडर्स हैं, उनको भी कंफर्मेशन मिलता है कि नहीं जो इन्होंने वर्क किया है उसमें इन्होंने वैलिडेशन दिखाया है, इसका मतलब कि इनका जो सॉफ्टवेयर का सारा इन्होंने डाटा पुट किया है वो करेक्ट होगा, ठीक है।
तो अब फॉर एग्जांपल ये जैसे कि इन्होंने काम किया है ABAQUS के ऊपर, ठीक, तो इनको भी एक वैलिडेशन दिखाना होगा। तो आपको इनके पेपर में कहीं ना कहीं एक सेक्शन मिल जाएगा वैलिडेशन करके, आ, आ, ये ये रहा 2.6 validation of numerical model. इन्होंने क्या किया होगा, इन्होंने किसी संबंध थर्ड पर्सन का जो वर्क होगा उसका जो है ना वैलिडेशन करके उन्होंने आ, जैसे ये प्रीवियसली बाय डैब डेवियन एटल इनका पेपर लिया है और इन्होंने उसको उसके वर्क को रेप्लिकेट किया है और वैलिडेट करके दिखाया है कि नहीं, हम हम अगर सेम वर्क को सॉफ्टवेयर में डालते हैं तो हमारा रिजल्ट सेम आता है, इसीलिए जो अब हम काम कर रहे हैं उसका रिजल्ट भी मेरा जेन्युइन आएगा, ठीक है। तो सेम चीज़ को अब हम करने वाले हैं, क्या करने वाले हैं, इनका पेपर लेने वाले हैं, इन्होंने जो काम किया है उसको हम सॉफ्टवेयर पर पुट करेंगे, उससे हमारे रिजल्ट्स आएंगे। वो रिजल्ट अगर इनके पेपर से मैच कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट तो पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट नहीं होगा, लेकिन अगर ninety eight, ninety nine, ninety five percent भी मैच होता है तो हम उसे करेक्ट मान लेते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि पहले पेपर रीड करना सीखते हैं। हम हमें क्या होता है कि ये एब्स्ट्रैक्ट वाला सेक्शन पढ़ना होता है, क्यों, इसमें उन, मतलब एक तरह से हमें आइडिया मिल जाता है कि उन्होंने कौन सा बीम यूज़ किया है, किस टाइप का एनालिसिस है, उन्होंने मतलब उनका ऑब्जेक्टिव क्या था और उनका रिजल्ट क्या था, ये एक ओवरऑल आइडिया मिल जाता है। फिर हम इंट्रोडक्शन वाला पार्ट देखते हैं, इसमें हमें क्या होता है कि हम उन्होंने वर्क क्या किया है और क्या थिंकिंग से उन्होंने स्टार्ट किया है, वो सारी चीज़ें इंट्रोडक्शन में होती है, ठीक है। और इसके बाद होता है हमारा ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव में हमें देखना रहेगा कि क्या ऑब्जेक्टिव था उनका, उनका वर्क किस, मतलब उनका रिजल्ट क्या आने वाला है, मतलब वो क्या सोच के रिजल्ट निकालने के लिए बैठे हैं। फिर पैरामीट्रिक स्टडी जो होता है ये हमें एकदम इम्पॉर्टेंट है, सबसे इम्पॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इसमें जो है ना हमें सारे जो डायमेंशंस वगैरह होते हैं सारे, मतलब बीम हम जैसे इस, इसमें हमारा कॉलम है तो कॉलम के जो बेसिक डिटेल्स होते हैं जो हम ABAQUS में यूज़ करने वाले हैं उसके सारे डिटेल्स होते हैं, ठीक है। तो ये ये इन्होंने दे रखा है कि सारा डायमेंशन ये इस तरह का बीम बनेगा। फिर इन इस टेबल में इन्होंने दे रखा है कि हमारा डायमेंशन एनालिसिस मतलब कौन कौन सा सीरीज़ है उसके सारे डायमेंशन क्या क्या है। तो हम बेसिकली क्या करेंगे, ये जो इन्होंने पंद्रह सेक्शंस बनाए हैं इसमें से किसी एक या दो को हम जो है ना वापस से क्रिएट करेंगे, उसके रिजल्ट्स निकाल के देखेंगे, वो एक हमारा वैलिडेशन हुआ। और जो ये वीडियो है, ये वैलिडेशन है, ये आप अपने वर्क में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर इन केस आप बिल्डअप कॉलम यूज़ कर रहे हैं, बैटन कॉलम या लेसिंग कॉलम, तो आप इसको सेम वीडियो का आप क्रिएट कर सकते हैं और दिखा सकते हैं कि M. Adil Dar सर का और मेरा जो है ना रिजल्ट सेम मिल रहा है। तो ये वैलिडेशन में आप इजीली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये हो गया। और फिर लास्ट में हमारा हमारा इम्पोर्टेंट पार्ट क्या होता है, ये सारे तो हमारे डेटाज हो गए और फिर होता है हमारा रिजल्ट, इन्होंने क्या रिजल्ट निकाला है। अब जैसे कि सारे रिजल्ट्स तो हम नहीं दे सकते है ना, कि लैटरल डायमेंशनल लोड का वैल्यू, ठीक है, ये हम इन केस हम एक बार के लिए एक्सक्लूड कर दें कि नहीं हम मतलब हम सिर्फ जो है ना एक्सियल लोडिंग का ही लेंगे। मतलब इन्होंने क्या किया है, एक्सियल लोडिंग दिया, ये बीम था हमारा एक्सियल लोडिंग, अब ये कुछ लेटरल डायमेंशन डिस्प्लेसमेंट में देगा, तो इन्होंने लोड के बेसिस पे वो लेटरल डिस्प्लेसमेंट क्या होगा उसका भी ग्राफ प्लॉट किया है। हम इसको अपने रिजल्ट के लिए जो है ना एक्सक्लूड कर सकते हैं। और मे बी शायद ये जो है ना हमारा वैलिडेशन पार्ट है इनका, जिसमें कि इन्होंने दिखा रखा है कि इन्होंने fea पे और जो रियल टेस्ट है उसमें क्या डिफरेंस था और कितने। तो आपको देखने को मिलेगा कि ये जो इनका ये आप टेस्ट रिजल्ट देख रहे हो डॉटेड लाइन रेड और जो ये ब्लैक वाला, ये नियरली सेम है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि हमारा अगर रियल एक्सपेरिमेंट किया जाए और मेरा सॉफ्टवेयर से एक्सपेरिमेंट किया जाए तो हमारा बहुत हद तक हमारा जो रिजल्ट्स है वो सिमिलर आते हैं, ठीक है। तो ये इनका वैलिडेशन हो गया। और हम अगर ये स्लेंडरनेस वाला छोड़, हाँ हमारा क्या होगा कि अगर ये एक्सियल स्ट्रेंथ और एक्सियल डिस्प्लेसमेंट का इन्होंने जो ग्राफ क्रिएट किया है ये इनके मॉडल का है, है ना, तो हम सेम चीज़ को अगर पुट करें तो क्या हमारे रिजल्ट सेम आएंगे, ठीक है। तो अगर वो रिजल्ट्स हमारे नियर अबाउट हैं, यानी कि हमारा क्या है जो वैलिडेशन है वो सक्सेसफुल हुआ, हमारा जो एफ मतलब हम जो fea modelling कर रहे हैं या ABAQUS पे काम कर रहे हैं वो मेरा जेन्युइन, ये प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। तो आगे के वीडियो में ये तो हो गया, ये वीडियो हमारा हो गया कि वैलिडेशन क्या होता है, कैसे करते हैं, ठीक है। और आगे के वीडियो में हम क्या करेंगे, इसी में से किसी जो हमने टेबल वन दिखाया था आपको, ये वाला टेबल, इसमें से कोई एक सीरीज़ लेंगे, उस सीरीज़ को हम खुद से अपने ABAQUS पे बिल्ड करेंगे और उसके जो रिजल्ट्स होंगे उसको हम मैच करना चाहेंगे जो इनके रिजल्ट्स हैं कि किस हद तक वो सिमिलर होते हैं, ठीक है। तो तब तक बने रहिए हमारे साथ और प्लीज़ आप कमेंट लाइक्स ये सब करते रहिए, उससे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। मैंने वीडियो बनाना इसलिए भी छोड़ दिया था क्योंकि मुझे लग रहा था कि कोई देख नहीं रहा है, लेकिन कुछ कमेंट्स आए जो कि फिर से मोटिवेट किए मुझे वापस से वीडियो बनाने के लिए। तो आप ऐसे कमेंट्स एंड लाइक करते रहिए। तो तब तक हम नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं और thank you.